अरे टूनी चिड़िया, तुम नहीं जानती उस कौवे को, मुझे उसी के ऊपर शक है, उसी ने मेरा बच्चा चुराया है, मेरा नन्हा बच्चा।
बड़ी टूनी का बच्चा चोरी हो चुका था और वो अपने बच्चे के लिए काफ़ी ज़्यादा डरी हुई थी। वो जंगल से पक्षियों से बस यही कह रही थी कि उसका बच्चा कालू कौवे ने चुराया है।
अरे छोटी टूनी, तुम तो जानती हो कि वो कौवा कितना ज़्यादा चोरियाँ करता था, मुझे उसी के ऊपर शक हो रहा है।
अरे टूनी बहन, आप वैसे ही शक कर रही है, वो कौवा इतना बड़ा चोर भी नहीं कि आपका बच्चा ही चोरी कर ले। आप पहले कंफर्म तो कर ले, मुझे तो उस पर शक नहीं है। खैर आप फिर भी मैंने कहा ना कंफर्म कर ले, वो कौवा चोरी नहीं करेगा। छोटी टूनी बड़ी टूनी से कहती है कि वो कौवा चोर नहीं, और क्या पता आप खा खा उस पर शक कर रही हो। और यहाँ बेचारा कौवा मायूस था।
जंगल में जो भी होता है पक्षी मेरा ही नाम लेते हैं। अरे मैं चोर थोड़े ही हूँ, पता नहीं हर पक्षी मेरे पीछे पड़ा है, मुझे चोर चोर कहता है। अरे मैं चोर नहीं हूँ, मैं चोर नहीं हूँ, आखिर मेरी बात कोई क्यों नहीं मानता? मैं इतना बड़ा चोर भी नहीं कि पक्षियों के बच्चे चोरी करूँ।
कालू कौवा बेचारा रो रहा था और बस यही कह रहा था कि मैं चोर नहीं हूँ, मैं चोर नहीं हूँ, मुझे खामखा चोर ना कहा जाए। कौवा पहले जंगल में छोटी मोटी चोरियाँ कर किया करता था। अब इसी वजह से जंगल में जब कोई बड़ी चोरी भी होती तो शक कौवे के ऊपर ही रहता। अब कौवा बेचारा बस यही सोचकर रो रहा था कि उसका जीना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हुआ है। इतने में नीलू चिड़िया कौवे की बात सुनती है। अरे मुझे तो लगता है कि इस कौवे ने कोई बुरा काम नहीं किया और टूनी चिड़िया खामखा इस कौवे के ऊपर शक कर रही है। मुझे जाकर टूनी चिड़िया को बताना होगा कि कौवे ने कोई गलत काम नहीं किया और आप खामखा इसके ऊपर शक कर रही हो। ये कह के नीलू चिड़िया उड़ जाती है। अब वो जाकर टूनी चिड़िया से कहने वाली थी कि कौवा चोर नहीं, उसने कोई ऐसा गलत काम नहीं किया, लेकिन टूनी चिड़िया कहाँ मानने वाली थी। और यहाँ बड़ी टूनी को छोटी टूनी मिल जाती है।
अरे तुम यहाँ बैठी हो, तुम्हारी माँ तुम्हें कब से तलाश कर रही है, तुम्हारे लिए वो कितनी रो रही थी, तुम्हें कुछ पता है? अरे उसका तुम्हें ख्याल रखना चाहिए। चलो, सबके सब कौवे के ऊपर शक कर रहे थे, मैंने सबसे कहा कि कौवा चोर नहीं है। चलो टूनी मेरे साथ, छोटी टूनी चलो मेरे साथ।
ये कहकर टिन्नू चिड़ा उसे अपने साथ ले जाता है और टूनी चिड़िया के पास पहुंचाता है।
अरे टूनी, तुम खामखा कालू कौवे पे शक कर रही थी। देखो उस बेचारे ने तो कुछ भी नहीं किया। तुम्हारा बेटी तो जंगल में थी, कहीं काम में गई थी, मुझे रास्ते में मिली तो मैं अपने साथ ले आई। तुम तो खामखा उस बेचारे कौवे पे शक कर रही थी।
अब जैसे टूनी को अपनी गलती का एहसास हो जाता है तो फ़ौरन ही कालू कौवे के पास पहुंच जाती है।
कालू कौवे, कालू कौवे, मुझसे गलती हो गई जो मैंने तुम्हारे ऊपर शक किया। अरे मुझे मालूम नहीं था कि ये सब हो गया, मुझे माफ़ कर दो कालू कौवे, दोबारा मैं कभी भी तुम्हारे ऊपर शक नहीं करूँगी। कालू कौवे मुझे माफ़ कर दो।
टूनी चिड़िया कालू कौवे से माफ़ी मांगती है और अपने किए की भी माफ़ी मांगती है। कालू कौवा रोता हुआ वहाँ से चला जाता है।
अरे मैंने खामखा इस कालू कौवे का दिल दुखा दिया, इस बेचारे ने तो कुछ भी नहीं किया था, ये क्या किया मैंने।
तो दोस्तों देखा आपने कैसे एक शक की वजह से बेचारे कौवे का दिल टूट गया। दोस्तों जब भी आपको कोई बात पता लगे या आप किसी के बारे में कुछ सोच रहे हो तो पहले कंफर्म कर ले, क्या पता आपका शक गलत हो और किसी और का आप खामखा में दिल दुखा दो। दोस्तों हमेशा जो भी करना हो पहले अच्छी तरह सोच कर किया करें ताकि किसी और को भी आपकी वजह से कोई तकलीफ़ ना हो। छोटे से शक की वजह से भी किसी और का दिल आपकी वजह से टूट सकता है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।